हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल UP PATHSHALA पर। आज दोस्तों मैं विज्ञान का SUPER TET के लिए प्राइमरी लेवल के लिए मॉडल पेपर तीन लेकर आया हूँ। ठीक है, तो दोस्तों लगाते हैं। पहला क्वेश्चन है वही सत्य फल उत्पन्न होता है। जो सत्य फल होता है और असत्य फल होते हैं, दो टाइप होते हैं इनके। यहाँ पर पूछा गया आपसे सत्य फल उत्पन्न होता है किससे होता है? वही परागकोश से, अंडाशय से, अंडप से, बीजांड से। जल्दी बताइए दोस्त किससे होता है? जो सत्य फल उत्पन्न होता है दोस्त ये होता है सी, अंडप से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, घेंघा रोग किसकी कमी से होता है? जो घेंघा रोग होता है ये किसकी कमी से होता है दोस्त? आयोडीन, विटामिन ए, कैल्शियम या विटामिन सी। तो दोस्त किसकी कमी से होता है? आयोडीन की कमी से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्निया मानव शरीर के किस अंग का भाग है? जो कार्निया होता है मानव शरीर के किस अंग का भाग होता है? अब दोस्तों कॉर्निया आपने काफी सुना होगा, ये किससे? नेत्र से संबंधित होता है। किससे दोस्त? नेत्र से। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी, नेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिकतम शाकाहारी प्रोटीन पाए जाते हैं। जो शाकाहारी प्रोटीन होते हैं वो किसमें पाए जाते हैं भाई? अनाजों से, दालों से, सब्जियों से, दूध से। बताइए जरा, अधिकतम शाकाहारी प्रोटीन पाए जाते हैं किससे दोस्त? बी, दालों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंबाकू में पाया जाने वाला रसायन है। तंबाकू में दोस्तों कौन सा रसायन पाया जाता है, कौन सी औषधि पाई जाती है, ये आपसे पूछा जाता है। जैसे सिनकोना की छाल होती है वो किससे पाई जाती है? कुनैन के पौधे या पत्तियों के से पाई जाती है। इसी प्रकार से आपसे पूछा गया है कि तंबाकू में पाए जाने वाला रसायन है दोस्तों कौन सा है? बी, निकोटीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्त, क्वाशियोरकर तथा मरास्मस बीमारी किसकी कमी के कारण होती है? दोस्त किसकी कमी से होती है दोस्तों? क्वाशियोरकर या मरास्मस बीमारी जो होती है ये किसकी कमी के कारण होती है दोस्त? बी, प्रोटीन की कमी के कारण होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक फैदम बराबर होता है, फैदम होता है किसके बराबर होता है, कितनी फिट के बराबर होता है, ये आपसे पूछा है। एक फिट, दो फिट, चार फिट या छः फिट। तो किसकी कमी किसके बराबर होता है बताइए? आंसर हो जाएगा डी, छः फिट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल का क्वथनांक डिग्री सेंटीग्रेड में कितना होता है? भाई कितना होता है जल का क्वथनांक जहाँ पर वो उबलना प्रारंभ कर देता है दोस्त, ये पूछा है आपसे। तो दोस्त कितना होता है बताइए ज़रा, कितना होता है दोस्तों? बी, सौ डिग्री सेंटीग्रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन अदिश राशि है? ये आपके फिजिक्स के क्वेश्चन चल रहे हैं मापन से, आपकी मापन यूनिट आपके SUPER TET के सिलेबस में मेंशन है प्राइमरी के लिए। तो निम्न में से कौन सी अदिश राशि है दोस्त बताइए? विद्युत धारा होगी, वेग होगी, त्वरण होगी, बल होगी। तो बताइए, तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों विद्युत धारा। आपको एक ट्रिक बता देता हूँ, जैसे वेग हो गया, वे, वेग, त्वरण, बल, विस्थापन, ये क्या होते हैं? ये दोस्तों सदिश राशियाँ होती हैं ज़्यादातर। बाकी विद्युत धारा, द्रव्यमान, लंबाई, ये सब क्या होती है दोस्त? अदिश राशि होती है इस टाइप से। ठीक है, अभी इनके बारे में भी डिस्कस कर लेंगे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्त? ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेरीकल्चर किससे संबंधित है? बताइए भाई, मत्स्य उत्पादन से, शहद उत्पादन से, रेशम उत्पादन से या जैतून की कृषि से? दोस्तों सेरीकल्चर जो होता है ये ये रेशम उत्पादन से संबंधित होता है। दोस्तों आपका स्कोर क्या हुआ था इस क्वेश्चन में, वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। अब मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, कुछ पॉइंट लेकर आया हूँ याद करवाने के लिए, जिससे आपके एग्जाम में आएंगे तो आप कर लोगे। तो दोस्त शुरू करते हैं। कुछ कृषि के विशिष्ट प्रकार हैं, ठीक है, यहाँ से आपसे क्वेश्चन बन जाता है। जैसे बीटी कल्चर है, बीटी कल्चर दोस्त किसका होता है? अंगूरों का उत्पादन को क्या बोला जाता है? बीटी कल्चर बोला जाता है। जैसे मत्स्य उत्पादन को क्या बोला जाता है दोस्तों? पीसी कल्चर बोला जाता है। तो दोस्त ये पॉइंट आपको याद रखने हैं। मत्स्य उत्पादन को क्या बोला जाता है? पीसी कल्चर बोला जाता है। रेशम उत्पादन को सेरी कल्चर बोला जाता है। आपसे क्वेश्चन मैंने पूछा था अभी, मैंने सेरी कल्चर क्वेश्चन ये पूछा था आपसे, सेरीकल्चर किससे संबंधित है? तो किससे? रेशम उत्पादन से। तो यही चीज़ आपको यहाँ मिल चुकी है। रेशम उत्पादन से क्या संबंधित है? तो सेरीकल्चर से। फलों, फूलों एवं सब्जियों का उत्पादन को क्या बोलते हैं? हॉर्टिकल्चर बोलते हैं। शहद उत्पादन या मधुमक्खी पालन क्या होता है दोस्तों? एपीकल्चर होता है। वनों का संरक्षण एवं संवर्धन सिल्वीकल्चर होता है। फूलों की कृषि फ्लोरीकल्चर होता है। वृक्षों तथा झाड़ियों की कृषि क्या होती है दोस्त? अर्बोरिकल्चर होती है। समुद्री जीवों का उत्पादन को क्या बोलते हैं हम? मैरीकल्चर बोलते हैं। जमीन पर फैलने वाली सब्जियों की कृषि को क्या बोलते हैं? ओलेरीकल्चर बोलते हैं। और जैतून की कृषि को ओलिवीकल्चर बोलते हैं। ठीक है दोस्त, ये आपके याद रखने योग्य बातें हैं, आपसे पूछा जा सकता है। आप इनका दोस्तों तीन बार वीडियो का रिवीजन कर लेना, आपको याद हो जाएंगे। नेक्स्ट दोस्तों, प्रमुख विटामिन आविष्कारक, इनके कौन कौन आविष्कारक है उनके ऊपर चर्चा करने वाले हैं। विटामिन जो है भाई दोस्त, विटामिन के आविष्कारक कौन थे दोस्तों? फंक जी थे। विटामिन ई के मैकुलन थे, विटामिन we के मैकुलन थे, विटामिन सी के होलाल्ट होलकट हैं और विटामिन डी के हॉपकिंस हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो विटामिन की खोज किसने की? फंक ने की। विटामिन ए की मैकुलन ने, विटामिन बी की मैकुलन ने, विटामिन सी की होलकट ने और विटामिन डी की हॉपकिंस ने की। आगे देखते हैं, विभिन्न पैमानों पर जो तापमान होते हैं, आपसे क्वेश्चन भी पूछा गया है पीछे, क्या पूछा गया था? जल का क्वथनांक भाई जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे उबलना प्रारंभ कर देता है, फ़ारेनहाइट में 212 पर, फ़ारेनहाइट पर तीन सौ तिहत्तर केल्विन पर। ठीक है दोस्त, अब यहाँ पे देखते हैं जल का जमना, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर दोस्तों जल बिल्कुल जम जाता है और फ़ारेनहाइट में बत्तीस पर और केल्विन में दो सौ तिहत्तर पर। ठीक है, कमरे का सामान्य ताप होता है वो सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड होता है, फ़ारेनहाइट में अस्सी पॉइंट छः डिग्री हो डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, तीन सौ केल्विन होता है। मानव को सामान्य ताप होता है दोस्तों वो होता है सैंतीस, अट्ठानवे पॉइंट छः, सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड। दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपका बनता है, यहाँ से तीन चीज़ों पे क्वेश्चन बनता है, जल का जमने पे, मानव को सामान्य ताप पे और जल के क्वथनांक पर। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि मनुष्य का सामान्य ताप डिग्री सेंटीग्रेड में कितना होता है? सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है।
मनुष्य का सामान्य ताप डिग्री फ़ारेनहाइट में कितना होता है? अट्ठानवे पॉइंट छः डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। तो दोस्त ये पॉइंट आपको याद रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट आपके लिए प्रमुख सदिश अदिश राशियाँ वो लेकर आया हूँ मैं, सदिश राशियाँ और अदिश राशियाँ। देखिए भाई एक बार रिवीजन कीजिए, संवेग, आवेग, त्वरण, बल, वेग, भार, बल आघूर्ण व धारा, ये कौन सी होती है? ये सदिश राशियाँ होती हैं। संवेग हो गया, आवेग हो गया, बल, वेग, भार, बल, त्वरण, धारा। आप दो तीन बार निकालोगे तो आपको ईजिली कर लोगे दोस्त। और अदिश राशियाँ कौन कौन सी होती हैं दोस्त? अदिश राशियाँ होती हैं चाल हो गई, द्रव्यमान हो गया, आवेश हो गया, घनत्व हो गया, ऊर्जा हो गया, विद्युत धारा हो गई। मतलब जैसे द्रव्यमान डी बराबर कितना होता है भाई, जो मतलब दूसरों पे निर्भर होते हैं, डी बराबर एम अपॉन वी. तो यहाँ पे द्रव्यमान क्या हो गया बताइए भाई, घनत्व हो गया, ये घनत्व हो गया, घनत्व किस पे? एम पर, मास पर, द्रव्यमान पर निर्भर करता है और वी वेग पर निर्भर करता है। तो इस प्रकार से जो ज़्यादा दूसरे पर निर्भर करते हैं ना, उन्हें अदिश राशि कहते हैं, ठीक है, स्वतंत्र। तो आप बोल देख सकते हो कौन से अदिश राशि के एग्जाम्पल हैं और ये सदिश राशि के एग्जाम्पल हैं। तत्व एवं उनके अपरूप, जैसे कार्बन को हम क्या क्या उसके अपरूप के रूप में किसे शो कर सकते हैं? कार्बन जो होता है उसे हीरा भी बोला जाता है, ग्रेफाइट, और ये इसके ही अपरूप हैं। कार्बन के अपरूप कौन कौन से दोस्त? हीरा, ग्रेफाइट, कोयला। ऑक्सीजन के ओजो, सल्फर के रोम्बिक, मोनोक्लाइनिक, फास्फोरस का पीला तथा लाल फास्फोरस, ठीक है दोस्त। पौधे से प्राप्त होने वाली औषधि, आपसे पीछे भी एक क्वेश्चन पूछा है मैंने इस वाले मॉडल में, जो तंबाकू होता है वो ये निकोटीन पौधे से प्राप्त औषधि है। निकोटीन औषधि जो है वो तंबाकू के पौधे से प्राप्त होती है। कुनेन सिनकोना की छाल से होती है और कैफीन कॉफ़ी से होती है, थीन चाय से होती है, हेरोइन अफीम से होती है, एस्प्रिन दोस्तों एस्प्रिन बिलो से होती है, एंटीपायरेटिक सर्पगंधा से होती है और पेनिसिलिन किससे होती है दोस्त? पेनिसिलिन जो है कवक से होती है, एंट्रोपिन दर्द निवारक बेलाडोना पौधे से होती है और मधुमेह डहलिया पौधे से होती है। तो इसमें जो ये चार है ना, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल रट डालिए वही इन्हें, इतने यहाँ तक को तो बहुत बिल्कुल रट डालिए, बहुत इंपॉर्टेंट है इसे बोलते हैं, ठीक है। आप तो यहाँ से तो बार बार क्वेश्चन आते हैं दोस्त इनसे तो, तो आप देख लेना। नेक्स्ट कुछ सामान्य पदार्थों के पीएच मान है और ये लास्ट है आपका। शुद्ध जल का पीएच मान दोस्त कितना होता है? सेवन होता है। सिरका का खट्टे अम्ल जो होते हैं, अम्ल जो होते हैं आपको पता है कि स्केल कैसे शो करते हैं, ये करते हैं। यहाँ पर जीरो शुद्ध जल हो गया, यहाँ पर अम्ल हो गया एक से सात तक और सात से चौदह तक हो गया बेस, मतलब क्षार हो जाता है, ठीक है। आपको मैंने पीछे लेक्चर में करा रखा है सीरीज में। शराब का पीएच मान कितना होता है दोस्त? टू पॉइंट एट होता है। दूध का छः पॉइंट चार होता है, समुद्री जल का आठ पॉइंट चार होता है, लार का सिक्स पॉइंट फाइव होता है और मूत्र का कितना होता है दोस्त? मूत्र का एट होता है, रक्त का सेवन पॉइंट फोर होता है नींबू का कितना होता है दोस्त? रक्त का याद रखना दोस्त, बहुत इंपॉर्टेंट है, मूत्र का भी और नींबू का 2.2 जितने अम्ल होंगे ना, खट्टी चीज़ होती है वो अम्ल होते हैं तो उनमें नीचे ही होगा। एलिमिनेट भी कर सकते हो आप अगर ऑप्शन चार हो तो। कॉफ़ी का चार पॉइंट पाँच से पाँच पॉइंट पाँच होता है, बियर का चार पॉइंट जीरो से पाँच पॉइंट जीरो होता है, टमाटर जूस का चार पॉइंट पाँच से पाँच पॉइंट पाँच होता है दोस्त, ठीक है। इनमें जो शुरू के हैं ना, ये तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है यहाँ तक, आप देख लेना बिल्कुल, ठीक है। तो दोस्त आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, क्योंकि दोस्त बहुत कम लोग देख रहे हैं वीडियो, तो बिल्कुल मन नहीं है बनाने का। अगर आप चाहते हो आपको पसंद आती है वीडियो तो आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, तभी वीडियो बनाई जाएंगी, ठीक है। जब आप देखोगे नहीं, लगभग साढ़े पाँच हज़ार लोग जुड़े हुए हैं और वीडियो देखते हैं केवल तीस से चालीस लोग, तो कोई बेनिफिट नहीं है बनाने का, मेहनत करने का, ठीक है। मैं भी अपना पढ़ाई से समय निकाल कर आप लोगों के लिए समय देता हूँ, तो आपका कर्तव्य भी बनता है भाई वीडियो शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, अगर पसंद आ रही है तो, ठीक है। धन्यवाद।